Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. और यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ कि किस तरीके से हम फ्यूचर्स ट्रेडिंग कर सकते हैं nifty और बैंक निफ्टी में कम पैसे में, किस तरीके से हम हेजिंग करें और किस तरीके से बहुत सारे लोगों को डाउट होता है कि क्या सही में प्रॉफिट बनेगा, क्या सही में अगर हम हेजिंग कर देते हैं तो हेजिंग का कॉस्ट इतना ज़्यादा ना हो कि हमारा प्रॉफिट ही वो खा जाए। तो इन सब चीज़ों के बारे में प्रैक्टिकल बात करेंगे, प्रैक्टिकल बात की किस तरीके से आप इसको कम कर सकते हो। और मेरा सिंपल हमेशा कहना है कि आप कुछ भी ट्रेड करो लेकिन आपको उसका रिस्क पता होना चाहिए। लोग बहुत सारे हैं जो ऑप्शन बाइंग करते हैं लेकिन ऑप्शन बाइंग का रिस्क नहीं पता, बहुत सारे लोग ऑप्शन सेलिंग का रिस्क नहीं जानते। रिस्क नहीं जानते का मतलब ये है कि वो जब उसको बाय करना है उन्हें नहीं पता कि ऑप्शन बाइंग करके बैठे नहीं रहना है। ऑप्शन बाइंग सिर्फ मोमेंटम का खेल है, मूवमेंट होना चाहिए। अगर आप कंसोलिडेशन में ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो वो आपके लिए लॉस मेकिंग एक डील होती है। अगर आप ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन या बहुत ज़्यादा मूवमेंट है उसमें आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो प्रॉफिटेबल डील होती है। इसी तरीके से फ्यूचर्स में ट्रेडिंग होती है, लेकिन फ्यूचर्स के लिए क्या है, आपको पैसा ज़्यादा लगता है। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं यार फ्यूचर्स में कौन जाएगा, लेकिन क्या सही में फ्यूचर में डिसेंट प्रॉफिट बन सकता है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे और कैसे फ्यूचर्स को हम सस्ते में खरीद सकते हैं, उसके लिए क्या करना है। बहुत सिंपल चीज़ है, बहुत ज़्यादा कोई हाई फाई टेक्निक नहीं है, लेकिन जानना ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों को अवेयरनेस नहीं है तो वो गलती करते हैं। बहुत सारे लोग इस, इस तरफ आते नहीं ये सोच के कि यार पैसा उधर ज़्यादा है, ऑप्शन में ज़्यादा है। तो मैं सबसे पहले क्लियर करूंगा कि फ्यूचर्स और ऑप्शंस में बेसिक डिफरेंस बता दूंगा, फ्यूचर्स क्या है ये बता दूंगा, और फिर उसके बाद हम बात करेंगे किस तरीके से आप कम पैसे में भी फ्यूचर्स ट्रेडिंग कर सकते हो। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे कि फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट होते क्या हैं। तो जो भी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं उसको आप प्रैक्टिस करिएगा, सीधे ब्लाइंडली इंप्लीमेंट मत करिएगा, थोड़ा सा अपनी भी मेहनत करिए। सिर्फ सामने वाला यूट्यूब पे आपको कुछ बना के दे रहा है उस पर टोटली ट्रस्ट मत करिए, ट्रस्ट करिए अपने आप पे और अपनी स्टडी पे। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे future represents an agreement to buy और sell a specific quantity of stock, security और कमोडिटी। कोई भी चीज़ है, इंडेक्स है, स्टॉक है, किसी भी चीज़ को आपको बाय और सेल करने का एक कॉन्ट्रैक्ट, एक आपको एग्रीमेंट प्रोवाइड करता है और उसको कहते हैं short for future contracts. These agreements are legally binding. They must be fulfilled either they must be fulfilled either by physical delivery or the cash settlement. तो बेसिकली क्या होता है कि जब भी आप फ्यूचर की कोई भी फ्यूचर्स का कोई भी कॉन्ट्रैक्ट खरीदते हो तो बेसिकली फिजिकल डिलीवरी या कैश सेटलमेंट का एक मैंडेट होता है, जो हम आज भी देख रहे हैं अपने इंडियन मार्केट्स में। एक्सपायरी वीक में अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो डेफिनेटली आपके पास वो स्टॉक होना चाहिए, कैश में होना चाहिए, तभी आप उसको फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड कर पाओगे। लास्ट के दो दिन में मैंडेट है अपने सेबी के द्वारा ये लाया गया। मैं नहीं कह रहा कि ये बहुत कोई लॉजिकल है, लेकिन हाँ लाया गया है रिस्क को कम करने के लिए, वॉलेटिलिटी को एक्सपायरी के दो दिन में कम करने के लिए। लेकिन फ्यूचर्स को ट्रेड करने का एक तरीका है। तो अंडरलाइंग एसेट सबसे पहला टर्म जो है, मैं सिंपल भाषा में आपको बताऊंगा कि जो अंडरलाइंग एसेट है, एसेट क्या होता है आपका nifty भी एक एसेट है, बैंक निफ्टी भी एसेट है, कोई भी स्टॉक है, रिलायंस है तो वो भी एक एसेट है, ठीक है, तो रिलायंस भी एक एसेट है। तो मेरा कहना है कि nifty जो है अंडरलाइंग, इसको ट्रेड करने के कुछ तरीके हैं। हम ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हैं, या फिर हम फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हैं। क्या हम nifty को डायरेक्टली खरीद सकते हैं? नहीं खरीद सकते। क्या हम बैंक निफ्टी को डायरेक्टली खरीद सकते हैं? नहीं खरीद सकते। हम nifty या बैंक निफ्टी का ऑप्शन खरीद सकते हैं या उसका हम फ्यूचर खरीद सकते हैं। सिमिलरली हम nifty या बैंक निफ्टी का ऑप्शन सेल कर सकते हैं या फ्यूचर सेल कर सकते हैं। अगर हमको एक्सपेक्टेशन है कि अंडरलाइंग एसेट जो nifty या बैंक निफ्टी या कोई भी शेयर है वो नीचे गिरेगा या ऊपर उठेगा, तो आपको ये पहली चीज़ तो ये है एनालिसिस करके कि भाई नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, ये आपको एनालिसिस करना है। उसकी बात मैं यहाँ नहीं करूंगा। मैं बात करूंगा कि अब आप क्या करोगे। मान लो आपको अगर nifty लगता है कि नीचे जाने वाला है तो उसको आप ट्रेड करने के लिए ऑप्शन सेलिंग मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बताया है। अब मैं यहां बताऊंगा फ्यूचर में कैसे ट्रेड कर सकते हो। तो अगर nifty लग रहा है नीचे जाएगा तो आप क्या करोगे, फ्यूचर को सेल करोगे। फ्यूचर को सेल करने से हमें क्या मिलेगा, हमें उस, उस कॉन्ट्रैक्ट को नीचे गिरने पे प्रॉफिटेबल, उससे प्रॉफिट बनाने का एक एक्सेस मिलता है। ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्ट हमें गिरने पे किसी भी कमोडिटी, किसी भी अंडरलाइंग एसेट के गिरने पे फायदा कमाने का मौका देता है। तो फ्यूचर को हम सेल करेंगे, राइट, गिरने वाला है तो सेल करेंगे। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप फ्यूचर को सेल करोगे तो उसके लिए पैसा कितना लगता है और उस पैसे को कम कैसे करना है, ये हमारा मुद्दा है। तो हम यहाँ पे जाएंगे ज़ीरोधा में और वहाँ पे हम बास्केट बना के इसको शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपना सपोर्ट बनाए रखिए। Super Trader Lakshya हमारा मेन चैनल है और हमारा एक और चैनल है जहाँ पे हम शॉर्ट वीडियोस डालते हैं। हमने रिसेंटली स्टार्ट किया है यहाँ पे शॉर्ट वीडियोस डालना, एस टी एल फिन शॉर्ट्स, इसका भी लिंक आपको हमारे मेन चैनल मिल जाएगा, इसको भी सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि बहुत सारे नॉलेजेबल शॉर्ट वीडियोज़ यहाँ पे आने वाले हैं। तो दोनों को सब्सक्राइब करके रखिए और यहाँ पे बेल आइकन, दोनों में बेल आइकन दबाइए क्योंकि ये वीडियोज़ अगर मैंने अभी डाला है तो इसका पर्पज़ अभी सॉल्व करता है। आप अगर अभी देखेंगे तभी आपको पैसे बनेंगे, तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। अब हम चलते हैं ज़ीरोधा में और बात करते हैं किस तरीके से बास्केट में मैं आपको शो करूंगा कि किस तरीके से आपको फ्यूचर्स को कम दाम में आपको खरीदने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम बास्केट में जा रहे हैं, तो ये ज़ीरोधा का बास्केट है। अब बास्केट यहाँ पे ऑलरेडी मैंने क्रिएट कर रखा है, तो अब सबसे पहले मैं यहाँ पे जाता हूँ, इस बास्केट को एडिट करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एडिट करके डाला हुआ था बैंक निफ्टी को, तो मैं दोबारा से इसको आपके लिए ऐड करता हूँ। तो सबसे पहली चीज़ है हमें nifty को शॉर्ट करना है, ठीक है, या फिर बैंक निफ्टी का एग्जांपल लेते हैं। बैंक निफ्टी को शॉर्ट करना है क्योंकि बैंक निफ्टी बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद है, वॉलेटिलिटी अच्छी खासी रहती है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम बैंक निफ्टी का फ्यूचर सेल करेंगे। तो बैंक निफ्टी का जुलाई जो करंट मंथ चल रहा है जुलाई, उसका फ्यूचर हमको सेल करना है। अब सेल करना है तो यहाँ पे आप सेल कर दीजिए, क्वांटिटी वन है। आप यहाँ पे इंट्राडे करेंगे तो आपको ओवरनाइट के कंपैरिजन में 75% पैसा लगेगा। लेकिन मैं यहाँ पे आपको इंट्राडे ना दिखा के मैं आपको पोजिशनल दिखा दूं तो आपको समझ में आ जाए कि यार मैक्सिमम पैसा इतना लगेगा। और अगर आप इंट्राडे सेलेक्ट करते हो यहाँ पे जब भी, तो आपको वो पैसा जितना दिखा रहा है उसका 75% हो जाएगा। तो आपके लिए आसान होगा समझना कि यार मैक्सिमम इतना लगने वाला है और अगर मैं इंट्राडे सेलेक्ट कर लूंगा तो इसका 75, मतलब अगर वन लाख रुपीज लगने वाले हैं तो इंट्राडे में 75,000 में काम आपका हो जाएगा। तो ये आपको अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे बना लीजिए, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ओवरनाइट सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद मैं इसको सेल करने की कोशिश कर रहा हूँ, मार्केट में सेल करता हूँ या लिमिट में, और उसके बाद ऐड कर दिया मैंने। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे फ्यूचर्स का एक कॉन्ट्रैक्ट कैरी फॉरवर्ड अगर मैं करता हूँ तो उसमें कितना खर्चा आता है, वन लाख सिक्सटी वन थाउजेंड का पैसा लगता है। अब प्रॉब्लम यह है कि वन लाख सिक्सटी वन थाउजेंड के कारण ही लोग यहाँ पे ऑप्शन को बाय करते हैं, फ्यूचर को ट्रेड नहीं करते और ना ही वो ऑप्शन सेलिंग करते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे कहूँगा कि अब आपको इसको कम करने का तरीका मैं बता रहा हूँ, तो वो कैसे करेंगे हम। अब जब हम उम्मीद कर रहे हैं, देखिए जब हम उम्मीद कर रहे हैं कि जो भी चीज़ है बैंक nifty, ठीक है, बैंक nifty नीचे जाने वाला है, तो बैंक nifty जब नीचे जाने वाला है तो फ्यूचर को हम सेल करेंगे, ठीक है। फ्यूचर को हमने सेल किया तो फ्यूचर को सेल करने से क्या होगा, हमको एक्सेस मिल गया कि यार गिरेगा तो हमको प्रॉफिट बनेगा। कितना बनेगा, एक पॉइंट गिरा तो 25 इंटू वन, क्योंकि 25 का लॉट होता है बैंक nifty का, तो पच्चीस रुपए का प्रॉफिट होगा। अब मैं यहाँ पे फ्यूचर सेल करने जा रहा हूं, मान लो ये फ्यूचर यहां से, अब मैं आपको ये भी बता देता हूं, ये मान लो 100 पॉइंट का यहां से फॉल देता है, ठीक है, 100 पॉइंट का फॉल देगा तो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट कितना आएगा, 25 इंटू हंड्रेड, तो ये 2500 का प्रॉफिट आपको बन सकता है एक लॉट में फ्यूचर को शॉर्ट करने में। लेकिन आपका कैपिटल कितना लग रहा है, आपका कैपिटल लग रहा है करीब करीब वन लाख सिक्सटी वन थाउजेंड। अब हम हेजिंग के थ्रू इसका कैपिटल रिड्यूस करेंगे। तो हेजिंग का मतलब क्या है, उम्मीद है कि नीचे जाएगा, लेकिन हम उसको सेफ्टी के लिए कि मान लो नीचे ना जाए ऊपर जाने लगे, तो हम दूसरे साइड के लिए भी तैयार रहें, इसको हेजिंग कहते हैं। तो मैं क्या करूंगा, बैंक nifty का कॉल सीई है इसको बाय करूंगा। अब बैंक nifty का अगर कॉल आपको बाय करना है तो आपको कुछ ब्रोकर्स अलाउ करते हैं, कुछ ब्रोकर्स अलाउ नहीं करते दूर का call out of money buy करने के लिए। तो जीरोधा कई बार अलाउ करता है, इंट्राडे में कई बार नहीं अलाउ करता है, एक्सपायरी के आसपास कई बार दिक्कतें होती हैं, कई बार आपको एलटीपी का एक एरर आता है। तो मेरा सिंपल कहना है कि मेरे हिसाब से मैं करंटली एंजल ब्रोकिंग यूज कर रहा हूं, आस्था का ब्रोकर है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके वहां पे चेक कर सकते हैं। तो जो हमारा एसटीएल ट्रेडिंग यूनिवर्स है, जहां पे हम फ्री गाइडेंस देने वाले हैं, ट्रेडिंग जो भी आइडियाज हैं वो शेयर करेंगे वहां पे बेसिकली, तो उसका आप पार्ट बन सकते हैं जो फर्स्ट ऑफ सितंबर से स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अब हम इसको हेज करना चाह रहे हैं, तो हेज कैसे करेंगे, हम गिरने की उम्मीद कर रहे हैं और हमको दूसरे साइड का प्रोटेक्शन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, सीई को बाय करेंगे। अब सीई जब आप देखेंगे यहाँ पे तो बैंक nifty डालिए, तो यहाँ पे बैंक nifty का कौन सा सीई आपको बाय करना है, तो आप देखेंगे यहाँ पे कि बैंक nifty का मुझे करीब करंटली 35,000 चल रहा है, तो 35,800 का, 35,800 का या फिर मान लो 36,100 का, six, thirty six thousand one hundred का मैं कॉल यहाँ पे जुलाई, ये जुलाई क्यों दिखा रहा है क्योंकि लास्ट वीक में हम है एक्सपायरी के, और सिर्फ ये जो लास्ट वीक होता है उसका जुलाई दिखाता है, उसमें डेट नहीं आती है। तो जुलाई का जो कॉल है उसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाय करेंगे। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे इसका प्राइस जो है करंटली ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ चल रहा है, इसको हम बाय कर लेंगे। तो इसको आप लिमिट में जो भी है बाय करिए, ओवरनाइट पोजीशन रखिए क्योंकि ओवरनाइट का हम पहले चेक कर लेते हैं, तो उसका 75% आपका इंट्राडे में लगने वाला है। तो अब आपका कितना हो गया मार्जिन टोटल, अब आपका देखेंगे मार्जिन हो गया टोटली 52,000। अब आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि फ्यूचर्स का एक लॉट ट्रेड करने के लिए मुझे कितने पैसे की जरूरत पड़ रही है, सिर्फ पड़ रही है 52,000 की। तो इसका फ़ायदा, इसका फ़ायदा बहुत सारे लोग नहीं समझ पाते हैं कि क्या रहता है। अब मैंने इसको बाय को ऊपर क्यों किया, क्योंकि जब भी हम इस टाइप की स्ट्रैटेजी बनाते हैं, मुझे उम्मीद है बैंक nifty नीचे गिरेगा, मुझे फ्यूचर खरीदना है, तो मैं क्या करूंगा, पहले मैं कॉल बाय करूंगा और फिर फ्यूचर को सेल करूंगा, ठीक है। और जब मैं एग्जिट करने जाऊंगा तो पहले मैं फ्यूचर को एग्जिट करूंगा, जो मेरी मेन पोजीशन है जिसको मैं हेज करना चाह रहा था, पहले मैं फ्यूचर जो है उसको एग्जिट करूंगा और फिर मैं अपने जो ये कॉल को बाय किया था फिर इसको एग्जिट करूंगा। तो ये सीक्वेंस आपका होना चाहिए। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि करंटली हमको 52,000 में 1,61,000 का काम 52,000 में हो रहा है। अब यहाँ पे एक और चीज आप कर सकते हो, अगर आपको उम्मीद है कि बैंक nifty 300-400 पॉइंट का मूव देने वाला है, जो बहुत सारे लोग करते हैं, राइट, डायरेक्शनल ट्रेड लेते हैं, लगता है कि यार बैंक nifty बहुत बड़ा फॉल दे सकता है, ठीक है। अगर आपका एनालिसिस ये कहता है तो 400 पॉइंट का प्रॉफिट अब आपके रिस्क, अब आपको 400 पॉइंट का प्रॉफिट है उसके बारे में सोचना है। तो यहाँ पे अब क्या करेंगे आप, सबसे पहली चीज कि अगर 400 पॉइंट आपका प्रॉफिट है और 25 का लॉट आपने लिया है तो कितना आपका प्रॉफिट हुआ, दस हजार रुपए। दस हजार रुपए का आपको प्रॉफिट होने वाला है। तो अगर जो आपने दूर का कॉल बाय किया है 26 रुपीस का, तो 26 इंटू ट्वेंटी फाइव इतना पैसा आपको लगा इसको खरीदने का, तो 26 इंटू ट्वेंटी फाइव हो गया करीब करीब छह सौ रुपए, ठीक है, छह सौ रुपए। तो 600 ये उम्मीद है मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि हम उम्मीद कर रहे हैं मार्केट नीचे जाएगा तो ये जीरो ही होना है, तो ये आपका लॉस है, ठीक है। अब अगर मुझे और सस्ते में काम करना है तो मैं इसको 25 की जगह एक और 25 का लॉट यहां पे बाय कर लेता हूं, तो उससे क्या होगा, छह सौ रुपए का और लॉस हो जाएगा। तो मेरा टोटल लॉस कितना है, बारह सौ रुपए। लेकिन मेरी उम्मीद है कि कम से कम बैंक nifty यहां पे 200-300 पॉइंट तो गिरेगा। अगर 300 पॉइंट भी गिरता है, ये मैंने 400 पॉइंट का केस लिया है, अगर 300 पॉइंट भी गिर गया तो भी मुझे साढ़े सात हजार रुपए का प्रॉफिट, सेवन पॉइंट फाइव के का प्रॉफिट बनेगा। तो मेरा कहना यही है, आप, आप देखो कि हेजिंग कॉस्ट बारह सौ रुपए है, कुछ ब्रोकरेज भी होगा, बारह सौ रुपए मान लो तीन चार सौ और, फिर भी आपको यहां पे प्रॉफिट होने वाला है, ठीक है। तो मैं अब आपको थोड़ा सा और एक्स्ट्रा हेजिंग करके दिखाता हूं ताकि और प्रीमियम कम हो जाए। तो आप इसको क्या करो, 25 से 50 कर दो, मॉडिफाई कर दो, आपका काम हो गया थर्टी, थर्टी फाइव के में, ठीक है, थर्टी फाइव के। मतलब मैं नहीं कहूंगा आपको कि बहुत कम, बिल्कुल थिन मार्जिन लेके ये काम मत करिए। आप, आपको ये काम करना है, आप कम से कम इसमें चालीस हजार रुपए, फोर्टी थाउजेंड रुपीज रखिए, फिफ्टी थाउजेंड रखिए। फ्यूचर जो ट्रेड करता है, मेरा सिंपल कहना है, देखिए ऑप्शन सेलिंग हमने आपको बताया ट्वेंटी थाउजेंड में, ट्वेंटी टू थाउजेंड में हो सकता है। एंजल ब्रोकिंग का वीडियो जो है उसमें ट्वेंटी थाउजेंड में आराम से हो रहा है। और अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करना है ऑप्शन सेलिंग तो आपको ट्वेंटी फाइव के में एक लॉट हो रहा है, पचास हजार में फिफ्टी थाउजेंड में दो लॉट आराम से काम हो रहा है। मतलब ये है कि ऑप्शन सेलिंग के लिए आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में काम हो जाएगा। अगर आपको फ्यूचर में काम करना है तो आप ये मान लीजिए फोर्टी थाउजेंड या फोर्टी फाइव थाउजेंड रखिए पर लॉट में काम करने के लिए, आपका बढ़िया एक स्ट्रैटेजी बन जाएगा जैसा मैं आपके बना, आपको बना के दिखा रहा हूं। और इस स्ट्रैटेजी के बाद आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी, सिर्फ आपको डायरेक्शनली सही होना है। अब आप बोलोगे यार डायरेक्शनली अगर मैं सही नहीं हुआ तो मेरा ब्रेक इवन कहाँ पे है। बहुत सारे लोग ब्रेक इवन और बड़े-बड़े टर्म यूज़ करते हैं। तो ब्रेक इवन की बात अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि ब्रेक इवन कैसे होगा। तो अगर ब्रेक इवन की बात करें तो आपका मैंने क्या बोला, बैंक nifty का मैंने जो बाय किया है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का दो लॉट, ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का टू लॉट है, मतलब ये कितना हो गया ऑलमोस्ट फिफ्टी क्वांटिटी, तो ट्वेंटी सिक्स फाइव से आपका हो जाएगा करीब करीब तेरह चौदह सौ रुपये, ठीक है, मान लो तेरह सौ रुपये, ठीक है। अब थर्टीन हंड्रेड आपका टोटल लॉस हो सकता है क्योंकि दूर वाला तो जीरो हो ही जाएगा, मार्केट कहीं जा नहीं रहा है। अब मान लो आप बोल रहे हो कि ब्रेक इवन मेरा कहां पे है, तो ट्वेंटी फाइव इंटू ओनली आपका कितना, छब्बीस इंटू दो, तेरह सौ रुपये है, राइट। तो तेरह सौ रुपये आप कितने में कमा लोगे, ठीक है, आपको उतना आपका ब्रेक इवन है। तो ट्वेंटी सिक्स ऑलमोस्ट पचास रुपये, ठीक है, तो आपका पचास रुपये ब्रेक इवन है। मतलब ये है, मेरा कहना, कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे लोग बोलेंगे यार मैं प्रीमियम कम कर ले रहा हूं लेकिन प्रॉफिट में कब आऊंगा। तो प्रॉफिट में आप कब आओगे, जब आप कम से कम 50-60 पॉइंट से ज्यादा मूव बैंक nifty में देखोगे। अब कई लोग बोलेंगे यार 50 पॉइंट्स बहुत बड़ा मूव होता है। आप बैंक nifty को ध्यान से देखिएगा, बैंक nifty 50 पॉइंट्स सेकंड्स में मूव होता है। हंड्रेड, हंड्रेड, टू हंड्रेड पॉइंट के कैंडल्स बनते हैं आधे घंटे के अंदर। तो ये कहना कि यार नहीं मूवमेंट नहीं मिलता है, इट्स ऑल अबाउट कहां पे आप ये स्ट्रैटेजी लगा रहे हो। तो देखिए ऑप्शन सेलिंग स्ट्रैटेजी डेफिनेटली इससे बेटर है। फ्यूचर्स में आपको 50-50% चांस है। कैसे 50% चांस है? अगर यहाँ पे करंटली मार्केट है तो या फिर ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, आपको यहाँ पे रहने पे कोई लॉस नहीं है। ये ऊपर जाने पे आपका प्रॉफिट है, अगर मान लो उम्मीद कर रहे हो कि आप ऊपर जाएगा, नीचे जाने में आपका लॉस है, तो आर या पार की लड़ाई है, 50-50 प्रोबेबिलिटी से काम होता है। ऑप्शन बाइंग में कई लोग बोलते हैं यार ऑप्शन बाइंग में करता हूं, आपकी प्रोबेबिलिटी हार्डली 10 टू 15% होती है, बहुत थिन प्रोबेबिलिटी है। फ्यूचर्स में 50-50 रहती है। ऑप्शन सेलिंग में आपकी 60 टू 70% प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि market most of the times कहीं जाता नहीं है, थोड़ा ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, तो आपका जो ऑप्शन है वो डिके होता रहता है और इसलिए ये बहुत प्रॉफिटेबल हो जाता है कि ऑप्शन सेलिंग आप करें। लेकिन मान लो ऑप्शन सेलिंग आपको नहीं करनी है, आपको फ्यूचर्स में ट्रेड करना है, तो उसके लिए भी तरीका जो है मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप बहुत कम कैपिटल में भी फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हैं। सो इट्स ऑल अबाउट कि आपका, आपको समझना पड़ेगा कि मैं आ, क्या स्ट्रैटेजी बना रहा हूं, क्या करना चाह रहा हूं, क्या डायरेक्शनल ट्रेड लेना है मुझे या डायरेक्शनल ट्रेड नहीं लेना है। अगर आपको डायरेक्शनल ट्रेड नहीं लेना है तो फ्यूचर्स में ट्रेड मत करिए, फिर ऑप्शन सेलिंग करिए। अगर आपको डायरेक्शनल ट्रेड लेना है सेफ तरीके से, दो तरीके हैं, पहला है फ्यूचर्स में लीजिए जिस तरीके से मैंने बताया हेज करके, दूसरा है आप ऑप्शन बाय कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन बाइंग में रिस्क ज़्यादा है, इसलिए मैं आपको ये फ्यूचर पे आज एक वीडियो बना के दिखा रहा हूं ताकि आप लोग फ्यूचर्स में ट्रेड करना स्टार्ट करें, क्योंकि मेरे हिसाब से कंसिस्टेंसी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बड़े-बड़े प्रॉफिट बना सकते हैं आप, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि बड़ा रिस्क बड़ा रिवॉर्ड, ये जो ऊपर नीचे होगा तो आपका दिमाग जो है वो ख़राब हो जाएगा एक दिन, क्योंकि सीधी सी बात है इतना ज़्यादा अपसाइड आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है, आपके पीस ऑफ माइंड के लिए भी अच्छा नहीं है, और आप पर्सनल लाइफ भी जीना चाहते हैं, राइट, सिर्फ मार्केट के लिए तो आप है नहीं। तो इसलिए ये सभी चीजें मैंने बताई। आई होप ये आपको थोड़ी क्लैरिटी मिली होगी कि फ्यूचर्स में ट्रेड करना है तो बहुत मुश्किल नहीं है, सिर्फ आपको चालीस पचास हज़ार रुपये में आप एक लॉट में काम कर सकते हो और आपका जो ब्रेक इवन है आप कैलकुलेट कर लीजिए। अगर यहाँ पे मैंने दो लॉट नहीं ना लिया होता, मान लो मैंने यहाँ पे दो लॉट नहीं लिया होता, तो मेरा सिक्स हंड्रेड रुपीज़ ब्रेक इवन होता और सिक्स हंड्रेड का ब्रेक इवन करने के लिए मुझे केवल ट्वेंटी फाइव थर्टी पॉइंट्स में मेरा काम हो जाता। मतलब thirty points, thirty thirty five points में से ज़्यादा जो पैसा है वो मेरा प्रॉफिट है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि हेज हम प्रोटेक्शन के लिए कर रहे हैं, हम हेज प्रॉफिटेबिलिटी दिखाने के लिए नहीं कर रहे हैं कि हम बहुत ज़्यादा आरओआई, आरओआई कभी भी हेजिंग करने से बहुत हाई नहीं होगा। हेजिंग करने से आप सेफ रहोगे और हेजिंग करने से आप कंसिस्टेंट रहोगे, अगर बाय चांस कभी कुछ हो जाए तो। तो पर्पस समझिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं आरओआई आरओआई, हर चीज मिक्स मत करो। आरओआई की बात कर रहे हो, लो रिस्क ना यार, कोई दिक्कत नहीं है, लो रिस्क खुल्लम लो, आप ऑप्शन बाइंग करो। लेकिन फिर, फिर जब आप बोल रहे हो कि नहीं सेफ्टी भी चाहिए, रिटर्न्स भी चाहिए, कंसिस्टेंसी भी चाहिए, hedging is always the best solution. और मेरे हिसाब से फ्यूचर ट्रेडिंग उन लोगों के लिए बढ़िया है जो लोग बहुत ज़्यादा रिटर्न एक्सपेक्ट नहीं करते। ट्वेंटी थर्टी फोर्टी पॉइंट्स में आपको प्रॉफिट अच्छा खासा आपको दिखता है, क्योंकि बैंक निफ़्टी देखिए दिन का कम से कम थ्री हंड्रेड पॉइंट मूव होता है, डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे उसको क्या कर रहे हो। तीन सौ पॉइंट का मूवमेंट है, अब मैं कह रहा हूँ आप लास्ट के हंड्रेड पॉइंट मिस कर दो, आप मान लो ये बॉटम बना रहा है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि अगर मान लो बॉटम बना रहा है बैंक निफ़्टी और उसके बाद आप इसको ट्रेड करने की कोशिश कर रहे हो, यहाँ पे आया बैंक निफ़्टी, अभी बॉटम बना रहा है, बहुत देर तक बॉटम बना रहा है, इसके बाद धीरे धीरे आप देखेंगे हायर हाई हायर लो बनाएगा और सडनली दो तीन कैंडल में ये रॉकेट होगा। तो ये जो पॉइंट है, आप यहाँ का पॉइंट या फिर ब्रेकआउट का वेट कर लो और यहाँ पे एंट्री करो, आपकी एंट्री यहाँ पे होनी चाहिए। तो आप थोड़ी लेट एंट्री करोगे, नीचे का कुछ पॉइंट मिस कर दोगे, लेकिन यहाँ पे क्लियर डायरेक्शन मिल जाएगी, मोमेंटम आपको मिल जाएगा। कई लोग इधर से ही बैठ जाते हैं, लेकिन इधर पे बैठने में फ्यूचर्स में आसानी है, फ्यूचर्स में आपका डिके नहीं होगा। लेकिन ऑप्शन बाइंग अगर आप कर रहे हो और आप बहुत जल्दी यहीं पे आपने एंट्री ले ली इस एरिया पे, तो ये जो टाइम है ना, ये टाइम जो आपका परेशान करेगा आपको, इसमें आप परेशान हो जाओगे, इसमें आपका लॉस भी दिखाने लगेगा। और यहीं पे, यहीं पे अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हो, उम्मीद है ऊपर जाने की, आप यहाँ पे पीई को सेल करके बैठ जाते हो, तो आपका ये जैसे यहीं पे है तो भी प्रॉफिट दिखाने लगेगा आधे एक घंटे के बाद, और अगर यहाँ से बाउंस हुआ शार्पली तो एक झटके में आप देखेंगे प्रीमियम आपका डिके हो जाएगा जो आप जिसको सेल करके बैठे हो। और ये तरीके हैं प्रॉफिट बनाने के। आई होप ये वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा होगा और इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसा लगा वीडियो और क्या-क्या आपको चाहिए। मैं इस तरह से स्ट्रैटेजी लाता रहूँगा। और demat Account खुलवाना है हमारे एसटीएल ट्रेडिंग यूनिवर्स का पार्ट बनने के लिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं, वो ग्रुप जो है सितंबर में ज्वाइन होगा, उसका काम जारी है। और दूसरी चीज़ है कि ये मैं चाहता हूँ, मेरा मिशन ये है कि हर वो आदमी जो छोटा ट्रेडर है वो डरे नहीं कि बड़ा गेम मैं नहीं खेल सकता। बड़ा गेम खेलो, लेकिन बड़े वालों का जो कंसिस्टेंट वाला गेम है वो खेलो। उनके जैसे रिवॉर्ड चाहिए ना तो उसके लिए कैपिटल बड़ा करना पड़ेगा और धीरे धीरे ही कर सकते हो। लेकिन जब छोटा कैपिटल है तो भी ऐसा गेम खेलो जिसमें कंसिस्टेंसी बना के आप कंपाउंड कर सको। ये मेरी कोशिश है और इसी पे मैं लगा रहूंगा।
और मैं आगे चल के मैंने ये बोला भी है कि मैं वीकली कुछ ना कुछ स्ट्रैटेजीज किसी ना किसी स्टॉक में शेयर करूंगा, लेकिन कैपिटल आपके पास होना चाहिए। देखिए सेबी ने जो मुश्किल कर दिया है वो तो कर ही दिया है, उसके खिलाफ लड़ेंगे, झगड़ेंगे, सब करेंगे, विरोध करेंगे, लेकिन मेरा कहना सिंपल है कि जब तक ये चलेगा प्रॉब्लम तो हम खाना पीना, आप, आपकी ज़रूरतें तो बंद नहीं होंगी। तो उसके लिए मैंने ये सोचा ये सोल्यूशन सबसे बढ़िया है और आपको बताना चाहिए। I hope मेरा एफर्ट काम आ रहा है और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं और क्या क्या चीज़ें और आपको डाउट्स हैं, क्वेश्चंस हैं। अगला वीडियो मैं बनाता रहूँगा और उसमें मैं क्लैरिफाई करता रहूँगा। Thank you very much guys.